जैसा कि आप सभी को पता है, फर्स्ट दिसंबर 2021 से जियो ने अपने सभी recharge की प्राइस को 20 परसेंट हाइक किया हुआ है। अब ऐसे में क्या है कि जो recharge पहले सौ रुपये का होता था, अभी वो एक सौ बीस रुपये का हो गया, और जो recharge दो सौ रुपये का होता था वो दो सौ चालीस रुपये का हो गया। तो ऐसे में आपको 20 परसेंट एक्स्ट्रा पे करने होंगे सभी recharge के लिए। लेकिन अगर आपको मालूम है कि कैसे जियो के recharge में 20 परसेंट तक आप माइनस karwa sakte हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं अगर आपको मालूम तो मैं आपको आज बताने वाला हूं कि आप अपने सभी recharge पे जो भी आप करते थे recharge, उन सभी recharge पे जो कि दो सौ रुपये से ऊपर हैं, उन सभी recharge पे 20 परसेंट बचा सकते हैं, उसकी प्राइस में 20 परसेंट कम karwa sakte हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर आप अभी ढाई सौ रुपये का recharge करते हैं तो उसमें आप 20 परसेंट माइनस karwa sakte हैं। It means कि ढाई सौ रुपये का recharge के लिए आपको सिर्फ दो सौ रुपये पे करने होंगे। ठीक है, तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि ये ट्रिक कैसे काम करती है। ठीक है, तो ट्रिक जानने के लिए video को पूरा अंत तक देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। तो recharge करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में माई जियो एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करके आप अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेंगे, मतलब आपके नंबर के खुद के नंबर से लॉगिन कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद आपको ये थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे रिचार्ज your number, इस पे आप क्लिक करेंगे। जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जितने भी पॉपुलर प्लान हैं वो टोटल दिखाई देंगे। वन पॉइंट फाइव जी बी वाला आप प्लान recharge कर सकते हैं, दो जी बी वाला प्लान recharge कर सकते हैं। मान लीजिए कि मुझे दो जी बी वाला प्लान recharge करना है, ठीक है, तो मैं ये सात सौ उन्नीस रुपये का जो recharge है इस पर बाई now पे क्लिक करता हूँ। जब आप बाई now पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये न्यू इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है Jio mart cashback, check balance पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे मार्क करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस recharge के ऊपर हम मैक्सिमम रिडीम जो कर सकते हैं, कैशबैक अर्न कर सकते हैं, मतलब कैशबैक से माइनस karwa सकते हैं उस recharge में, वो टोटल एक सौ उन्नीस रुपये चौरासी पैसे है। इससे ज़्यादा आप किसी भी recharge पे कैशबैक से कम नहीं कर सकते हैं। वो आप चाहे पच्चीस सौ रुपये वाला भी recharge करेंगे तो वहाँ पे आपको एक सौ उन्नीस रुपये चौरासी पैसे ही कम होंगे। ठीक है, हम यहाँ पे एक सौ उन्नीस रुपये चौरासी पैसे कैशबैक को अप्लाई करेंगे अपने अकाउंट में, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लान अमाउंट जो है वो सात सौ उन्नीस रुपये का है, लेकिन अमाउंट पेएबल में मुझे सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये सोलह पैसे ही पे करने हैं। एक सौ उन्नीस रुपये चौरासी पैसे माइनस हो गए। आप अपने किसी भी कार्ड से, वॉलेट से, बैंक यूपीआई से, किसी से भी आप पेमेंट करेंगे तो आपको ये सात सौ उन्नीस रुपये वाले प्लान के लिए सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये सोलह पैसे ही पेमेंट करने हैं, ठीक है। ऐसे ही आप और भी कोई भी प्लान आप यहाँ से रिचार्ज कर सकते हैं। ऐसे करके आप 20% अपने किसी भी रिचार्ज में माइनस करवा सकते हैं, ठीक है। तो जियो ने 1 दिसंबर 2021 में जो भी अपने प्लान में 20% की हाइक की हुई थी, सभी प्लान में हाइक की हुई थी जो भी 20%, ठीक है। तो अगर आप ऐसे रिचार्ज करके और अपने रिचार्ज में, रिचार्ज अमाउंट में 20% माइनस करवा सकते हैं, जो कि आपके पुराने वाले अमाउंट में ही कहीं ना कहीं वो चीज़ आ रही है, ठीक है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।